जहिन साधियो, आज मैं पूरे मुल्क की ओर से अपने इंडियन एर फोर्स के बहादूर फाइटर पालेट्स को मुवारगवाद देना चाहूँगा, जिन्होंने पाकिस्तान में मौजूद जैसे महुवद के तीन टिर्रिस्ट केम्स को निस्तानाबूद कर दिया। दोस्तो ये इसलिए करना पड़ा कि अगर आपके घर में कोई घुसके आपके बच्चों का, आपके मावाप या आपके भाई भेहन या आपके पती या पत्नी का कोई कतल कर दे तो आप क्या करेंगे। आपको मजबूरन उसके घर में घुसके उस कातिल को मारना दोस्तो मेरी आपसे एक अपील है कि इस हमले के बाद पाकिस्तान ने अपनी सारे स्लीपर सेल्स हिंदुस्तान में अक्टिवेट कर दिया हैं। अगर आपको कहीं भी कोई भी अन्यूज्वल हरकत दिखे किसी वेक्ति या सैंस्ता की तो आप सिक्यूर्टी एजेंसीज और इंडेलिजेंस एजेंसीज को इसीज की इतला कीजिए। इसके साथ ही मेरी एक और पील आप से कि वाटसप, ट्वीटर और फेस्बुक पे कोई भी सेंसिटीव और सीक्रेट इंफोर्मेशन सेर मत कीजिए ना। क्योंकि यह रास्ट की सुरुक्सा का मामला है, यह हम सब की इस रुक्सा का मामला है और हमारी जिम्मेदारी है। इसके साथ ही में पाकिस्तान के आवाम से भी एक अपील करना चाहता हूं कि हमारी आप से कोई परस्नल दुस्मनी नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में मौझूद वो लोग या वो सेंस्ता हैं, इंक्लूडिंग पाकिस्ता आमी जो इस देश में देशतगर्द और आतकवादी भेज रहे हैं, हम उसको बरदास्त नहीं करेंगे। इसके लिए चाहे हमें और अंदर जाके इससे बड़ा हमला करना पड़ा तो भी हम करेंगे। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की आवाम पाकिस्तान की सेना से पूछे कि कि वो यह क्यों कर रहे हैं, किस लिए कर रहे हैं, क्या मिलेगा इससे। उन्होंने पूरे पाकिस्तान को एक बिखारी देश बना दिया है। मेरी आपसे अपील है कि आप पाकिस्तान की सेना को पूछें कि जैसे हिंदुस्तान के बच्चे पढ़ रहे हैं, एजुकेशन ल पर हमारे लोगों पर हमला किया तो हम आपके घर में गुश के आपको मारने से चुकेंगे नहीं यह आपको एक हिदायत है जै ही जै भारत